नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का general studies for civil service में और स्वागत है आप लोग का मेरे इस नए लाइव क्लासेस में या आप लोग कह सकते हो इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, आप लोग को करना क्या है, सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, then comment करना है, लाइक करना है और शेयर करना है। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग क्या कर सकते हो दोस्तों, शेयर ज़रूर कर, अपना प्रॉब्लम शेयर ज़रूर कर सकते हैं। तो आज ये फर्स्ट टेस्ट का कंटिन्यूएशन सीरीज है, थर्ड वीडियो होगा ये। इसमें भी 10-15 क्वेश्चन मैं कवर करने की कोशिश करूंगा जो आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो दोस्तों सीधे चलिए स्टार्ट करते हैं अपना डिस्कशन। तो 25 क्वेश्चन तक मैंने जो है पार्ट 2 में डिस्कस कर लिया है। Now let's go ahead with the part 3 and the first question is friend, the writ of habeas corpus can be issue in which of the following events. Question पूछ रहा है यहाँ पे कि जो रिट ऑफ हेबियस कॉर्पस है वो कौन-कौन से कारणों से जो है आपका उसे जारी किया जा सकता है। A, to seek relief from the unlawful detention of him और herself, B, to seek refund of excess tax, C, to seek relief from the violation of the violation of freedom to speak. Okay, चलिए इसको क्लियर करता हूँ, then मैं आप लोग के लिए आगे बढ़ता हूँ और भी ऑप्शन मैं आप लोग को बता दूँ। Then है दोस्तों यहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, when the person is arrested without any violation of law, then none of the above, more than one of the above. So answer is friend E, none of the above and more than one of the above. Question Hindi में भी देख लीजिएगा, हेबियस कॉर्पस का रिट निम्नलिखित में से किस लिए जारी किया जा सकता है। तो चलिए मैं पट-, बताता हूँ फटाफट आप लोग को दोस्तों। तो हेबियस कॉर्पस का मतलब क्या होता है, टू प्रेजेंट द बॉडी, मतलब कि शरीर को हमारे सामने लाओ, ये न्यायालय कहती है। दोस्तों ये कब कब जारी किया जा सकता है, जब किसी व्यक्ति को हिरासत में लिया जाता है और 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं किया जाता है तब, जब किसी कानून के उल्लंघन के बिना व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तब, जब एक व्यक्ति को कानून के तहत गिरफ्तार किया जाता है जो असंवैधानिक है तब, then जब किसी व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए नज़रबंदी की जाती है या गलत व्यवहार करता है तो उस टाइम भी ये निकाल आपका जो इशू किया जा सकता है। ये ध्यान में आप लोग को रखना है। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर क्या हो गया, ई हो गया इसका answer. Now let's come to the next question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दोस्तों यहाँ पे, for which of the following purpose Rajamannar committee was constituted. निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए राजमन्नार समिति का गठन किया गया था? A, industrial licensing, B, direct taxes, C, central state fiscal relation, D, indirect tax, E, none of the above and more than one of the above. Answer is friend C, centre state relation. किस लिए जारी किया गया था? सेंटर स्टेट रिलेशन के लिए जो है राजमन्नार कमेटी बनाई गई थी। ये ध्यान में आप लोग को रखना है। सेकेंड सितंबर 1969 को जो इसे बनाया गया था तमिलनाडु के डीएमके गवर्नमेंट के द्वारा। ये ध्यान में रखना है आप लोग को। Chairman doctor P V Rajamannar ji थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम लोग आगे पहुंचते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आप लोग के सामने, कि who among the following, question क्या पूछ रहा है दोस्तों, who among the following recommends to the president the basis for distribution of the net proceed of taxes between the centre and state. Hindi में देखिए, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति को केंद्र और राज्यों के बीच करों की शुद्ध आय के वितरण का आधार बनाता है या बताता है? A finance minister, B RBI, C finance commission, D parliament, E none of the above. Answer is friend C finance commission. Article 280 के द्वारा ये बनाया जाता है। कौन बनाते हैं? हमारे प्रेसिडेंट ही बनाते हैं। अभी जो है दोस्तों फिफ्टींथ बन चुका है, एन के सिंह जी इसके अध्यक्षता हैं। ये 2020 से 2025 तक जो लागू होगा, ये भी ध्यान में आप लोग को रखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many states are part of the North Eastern Council. Question पूछ रहा है कितने स्टेट जो हैं आपके उत्तर पूरब परिषद के समूह में हैं, कितने, ये पूछा जा रहा है। तो दोस्तों इसका आंसर जो होगा वो होगा आपका डी एट। क्या आंसर? डी एट है, ये ध्यान में आप लोग को रखना है, ठीक है दोस्तों। The council consist of eight members, जिसके अंदर दोस्तों अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, ये सब आती है। 2002 में सिक्किम भी के अंदर eight member of the state of council, North Eastern जो काउंसिल है उसका लास्ट में मेंबर जो सिक्किम बना है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर पहुंचते हैं दोस्तों। In terms of parliament, parliamentary terminology, what do we call a rule of legislative procedure under which a further debate on a motion can be stopped. क्या संसदीय शब्दावली के संदर्भ में हम विधायी प्रक्रिया के एक नियम को क्या कहते हैं जिसके तहत एक प्रस्ताव पर आगे की बहस को रोका जा सकता है? तो दोस्तों इसका आंसर होता है ए क्लोजर, बंद, मतलब बंद कर देना, क्लोज कर देना डिस्कशन को, ठीक है, ये ध्यान में आप लोग को रखना है। Now let's come to the next जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पे आप लोग के लिए क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे आप लोग के सामने, Menander first the famous Indo Greek ruler set up his capital at which place. जो मिनेंडर फर्स्ट प्रसिद्ध इंडो ग्रीक शासक था उसने कौन से स्थान पर अपनी राजधानी स्थापित की थी? तो इसका आंसर है दोस्तों सियालकोट, सियालकोट में ही स्थापित किया था, ठीक है, ये ध्यान में आप लोग को रखना है, ठीक। सकाला और सियालकोट, सकाला भी बोला जाता है S A K A L A, Sakala, ये याद रखिएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, which among the following is an extant Shakha of the Rigveda Samhita. Hindi में क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन ऋग्वेद संहिता का एक विलक्षण शाखा है? तो दोस्तों इसकी आंसर की अगर हम लोग बात करते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। आंसर है दोस्तों यहाँ पे सकाला, सी। इसका आंसर क्या है? सी सकाला, ये ध्यान में आप लोग को रखना है। तो Rigveda is the oldest Veda and दोस्तों in it only two shakhas of the Rigveda, Sakala Shakha और ब सकाला शाखा।
And remains alive out of the 21 which existed at one time. 21, एक समय में 21 थे लेकिन अब सिर्फ दो है, सकाला और ये याद रखना है दोस्तों आपका सकाला सक, ओके शाखा और सकाला शाखा, ये याद रखिएगा। Now let's come to the दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या है question, who among the following is laid down for punishment for a person becoming mendicant without making a adequate provision for dependent wife and children. Hindi में क्या क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन निर्भर पत्नी और बच्चों के लिए पर्याप्त प्रावधान किए बिना एक व्यक्ति के लिए दंडित होने की सजा के लिए निर्धारित करता है? तो दोस्तों इसका आंसर है कौटिल्य। कौटिल्य क्या कहता है, अगर कोई व्यक्ति अपना घर छोड़ के जाता है, अपने वाइफ और बच्चों का कुछ नहीं करता है तो उसे दंड देना चाहिए। ये ध्यान में आप लोग को भी रखना है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट था तो मैंने आप लोग को बता ही दिया ये सारी चीज़ें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोग के सामने यहाँ पे, the Mahasanghika okay school arose at which among the following places. Mahasanghika school निम्नलिखित में से किस स्थान पर उत्पन्न हुआ था? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, डी वैशाली में। कहाँ पे? डी वैशाली में। महासंहिका, महासंघिका के नाम से भी जाना जाता है, महान मठवासी समुदाय से भी, ठीक है। और निकाय बौद्ध धर्म के पहले विद्यालय में से एक वैशाली में ये आपका पाया गया था, ये ध्यान में याद रखिएगा। महासंहिका या महासंघिका जो है आपका कहाँ, डी वैशाली में पाया गया या वैशाली में उत्पन्न हुआ था, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर पहुंचते हैं दोस्तों। The rulers of which among the following dynasty adopted the title, title Devputra. Question पूछता है इसमें से कौन सा रूलर है जो देवपुत्र का उपाधि धारण हासिल किया था? तो दोस्तों इसका आंसर क्या होता है, जो ना मौर्य ना शुंग ना जो है सका, इसका आंसर है कुषाण। कुषाण जो है अपने आप को देवपुत्र कहता था, ठीक है, ये ध्यान में आप लोग को रखिएगा। और कुषाण साम्राज्य कनिष्क जो था, कुषाण राजवंश का एक प्रमुख शासक था जिसने जम्मू और कश्मीर राज्य में उल्लेखनीय मील के पत्थर के रूप में काम किया था, ठीक है। और उनके वंशजों ने उन्हें देवपुत्र कहा, जिसका अर्थ होता है देवताओं का पुत्र, ये ध्यान में रखिएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर पहुंचते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप लोग के सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, rulers of which of the following dynasty maintain diplomatic relation with the distant countries such as Syria in the west. निम्नलिखित में से किस राजवंश के शासकों ने पश्चिम में सीरिया जैसे दूर के देशों के साथ राजनयिक संबंध बनाए रखा? तो दोस्तों इसका आंसर होता है क्या, मौर्य। यस, मौर्य इसका आंसर है। इसका आंसर क्या है दोस्तों, मौर्य, ठीक है, ये ध्यान में आप लोग को रखना है। नाउ दोस्तों मौर्य सम्राट बिंदु सम, बिंदुसार के सीरिया के ग्रीक राजा एंटियोकस प्रथम के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध थे, ये ध्यान में रखिएगा। और जो आपका डायमिकस एक जो सीरियाई राजदूत था जो बिंदुसार के दरबार में भी आया था, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे आप लोग के सामने, which of the following pair is not correctly match. निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से नहीं मिला हुआ है। पहला दोस्तों यहाँ पे आपका नागनंद जो है शूद्र का क्या इसने बुक लिखा इसके बारे में है। मुद्रा जो राक्षस विशाखादत्त, मृच्छकटिका हर्ष, डी रत्नावली शेखर, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। इसका आंसर है दोस्तों ई, ये याद रखिएगा। मिर्च जो आपका कटिका है is a ten act Sanskrit drama written by Shudraka. Mrichchhakatika Shudraka ने लिखा, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। और Naganand is one of the best Sanskrit okay drama in a five acts dealing the popular story of जो आपका Jimut Vahan self sacrifice to save Nagas written by king Harshavardhana. और मुद्रा राक्षस है दोस्तों is a historical play in Sanskrit by Visakhadatta. जो मुद्रा राक्षस विशाखादत्त ने बिल्कुल सही लिखा था, ये ध्यान में आप लोग को रखना है, ठीक है, क्वेश्चन पूछा भी जाता है। ध्यान उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं तो रत्नावली जो एक संस्कृत ड्रामा था जिसको किसने लिखा था दोस्तों, रत्नावली को। रत्नावली जो है आपके ग्रीन, ग्रेट किंग नेम जो Udayan written by Indian emperor Harsh Harshavardhana, ठीक है, जो हर्षचरित्र जो है आपका ये याद रखे रत्नावली, ना कि राजशेखर, इसलिए ये गलत हो गया, ठीक। नाउ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे दोस्तों। तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following village was the site of the Vikramshila Mahavihara the renowned educational centre of Pala period. Hindi में देखिए क्वेश्चन क्या है दोस्तों, क्वेश्चन बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा गांव विक्रमशिला महावीर का स्थल था, महाविहार का स्थल था, जो पाल कला का प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र था। तो दोस्तों इसका आंसर क्या है, अंतिचक। इसका आंसर क्या है, अंतिचक। ना अपसद है, ना बाशार है, ना चंदीमऊ है, इसका आंसर है अंतिचक, ये याद रखिएगा। और अंतिचक दोस्तों उत्खनन स्थल विक्रमशिला, विक्रमशिला की स्थापना पाल राजा धर्मपाल ने किया था, ठीक है, ये ध्यान में आप लोग को रखना है। इसे बख्तियार जो खिलजी है उसने नष्ट कर दिया था। और जो आपका नालंदा विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना किसने किया था, कुमारगुप्त प्रथम ने किया था। तो हम लोग ये क्वेश्चन डिस्कस कर रही है। Now let's see next question, according to the Buddhist tradition who was charioteer of Buddha. बौद्ध परंपरा के अनुसार बुद्ध के सारथी कौन था? बहुत सिंपल क्वेश्चन, चन्ना, ठीक है, चन्ना मेरा मेरा नहीं, चन्ना जो था इसका आंसर होगा, ठीक है, ये ध्यान में आप लोग को रखना है। इसके सारथी थे बौद्ध के।
सारथी थे, ठीक है, चन्ना। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं दोस्तों, और ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है चलिए मैं दिखाता हूँ। Which among the following Buddhist scripture deals in the teaching of Buddhism. Hindi में बौद्ध धर्म की शिक्षाओं में निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध ग्रंथ है, यानी बौद्ध धर्म की शिक्षा से संबंधित कौन सा बौद्ध ग्रंथ है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। अभिधम्म पिटक, Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka, both B and C और D E none of the above and more than one of the above. तो दोस्तों इसका आंसर है सूत पिटक, ये याद रखिएगा सूत पिटक क्या है दोस्तों, सूत पिटक है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। सूत पिटक जो है धर्म के बारे में गौतम बुद्ध के शिक्षण का सार है, ये ध्यान में आप लोग को रखिएगा और ये बार बार पूछा भी जाता है, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग पहुंचते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following pair is not correctly match, देख लीजिएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है बाज बहादुर मालवा, सुल्तान मुजफ्फर शाह गुजरात, यूसुफ आदिल शाह अहमदनगर, Qutb Shah Golconda, E none of the above and more than one of the above. तो दोस्तों इसका आंसर जो होगा, इसका आंसर होगा सी, ये जो है आपका गलत मैच है, यूसुफ अब्दुल शाह आदिल शाह अहमदनगर, ये गलत है, ठीक है दोस्तों। तो Yusuf Adil Shah was the founder of the Adil Shahi dynasty that rule the Sultan okay Sultanate of Bijapur, Sultanate of Bijapur, ये ध्यान में आप लोग को रखना है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो मैंने आप लोग को बता दिया। अब हम लोग पहुंचते हैं दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, ठीक। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको मैं थोड़ा क्लियर कर दूं तब मैं आगे बढ़ता हूं दोस्तों। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोग के सामने, just a minute. Who among the following was the sultan at Delhi when the Vijayanagar empire was founded, यानी विजयनगर साम्राज्य की जब स्थापना हुई थी दिल्ली के कौन सुल्तान था, दिल्ली में कौन सा सुल्तान था? आ, फिरोज तुगलक नहीं, सिकंदर लोधी नहीं, गयासुद्दीन तुगलक नहीं, मोहम्मद बिन तुगलक। आंसर क्या है दोस्तों? मोहम्मद बिन तुगलक। विजयनगर वाज जो विजयनगर था वो साउथ इंडियन का क्या था, हिंदू एम्पायर था, जिसे 1336 ईस्वी में, जिसे दोस्तों 1336 ईस्वी में क्या किया गया था, हरिहर और बुक्का के द्वारा बनाया गया था। ये ध्यान में आप लोग को रखना है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बसते हैं दोस्तों। The real name of Afzal Khan the commander of Adil Shahi dynasty of Bijapur was. Bijapur के आदिल शाही वंश के सेनापति अफजल खान का वास्तविक नाम क्या था, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा अब्दुल्ला बहतारी, अब्दुल्ला बहतारी, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट था। नाउ अब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर पहुंचते हैं दोस्तों। Who was the first Indian ruler to organise Hajj pilgrimage at the expense of state. Question पूछा है राज्य की कीमत पर हज यात्रा का आयोजन कराने वाला प्रथम भारतीय शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। दैन जो है दोस्तों आपका यहाँ पे ये Firoz Tughlaq, Akbar, Aurangzeb, none of the above. Answer है दोस्तों सी अकबर। इसका आंसर क्या होगा? सी अकबर। अकबर पहला रूलर था, ठीक है, जो सरकार के खर्चे पे, राज के खर्चे पे लोगों को हज की यात्रा करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज के इस वीडियो का, आज के सेशन का। Which of the following Mughal ruler banned engraving kalma on coins. क्या बोला दोस्तों, हिंदी में क्वेश्चन देख लीजिएगा, मैं आपको बता देता हूँ हिंदी में भी क्वेश्चन। क्वेश्चन बोला दोस्तों, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने सिक्कों पर कलमा उत्कीर्ण करने पर प्रतिबंध लगा दिया था? तो दोस्तों इसका आंसर जो होगा वो है आपका औरंगजेब। औरंगजेब ने जो है कलमा जो है यानी सिक्कों पर कलमा करना, उत्खनन करना, उस पर बैन लगा दिया था। तो ये आप लोगों को क्या करना है, ध्यान में रखना था। तो आज का जो हमारा इंपॉर्टेंट सेशन है दोस्तों हमने कवर कर लिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट सेशन जो होगा वहाँ पे भी मैं डिटेल में आप लोगों के साथ बहुत सारे चीज़ों को डिस्कस करूँगा। तो प्लीज़ आप लोग क्या करिएगा, जो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को बताइए कि ये सारे चीज़ें चल पड़ा है, ठीक है। यानी कि डेली हम लोग कह सकते हैं कि ये जो होगा आपका दोस्तों, मैं कोशिश करूँगा कि डेली आपको दस बीस क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आऊँ, जो पूरा का पूरा डिटेल जो है आपका टेस्ट सीरीज को कवर कर लेगा। उससे होगा क्या, आपको भी फ़ायदा होगा, दूसरों को भी फ़ायदा होगा, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग इसे देखिए ज़रूर, अपने दोस्तों को भी बताइए, सभी को बताइए, जो भी हैं आपके कलीग हो, दोस्त हो, कोई भी हो, रिलेटिव्स हो, और उन सबको भी बोलिए कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, धन्यवाद। कोई प्रॉब्लम होगा, कुछ कमेंट करना होगा तो प्लीज़ यू कैन कमेंट, आप लोग कमेंट भी करिएगा, शेयर भी करिएगा वीडियो, ठीक है। धन्यवाद, फिर मिलते हैं हम लोग नए एक लाइव क्लासेस में या नए एक वीडियो में। Thank you so much.